Welcome Everyone, मैं हूँ प्रतिक्षा Guys, आज आज आप सभी लोगों के लिए मैं एक ऐसी मूवी लेकी आई हूँ जहां हमें पता चलेगा कि अगर हमारी अर्थ बिल्कुल डेस्ट्रॉई हो गई है और उसके बाद में वहाँ कोई भी इंसान जानवर कुछ भी नहीं है और अगर उनमें से कुछ इंसान बच भी गए है तो वो कहां पे रहेंगे और guys इसी के साथ हम लोग एक रोबोर्ट की लवेबल स्टोरी भी देखेंगे जो शायद आज से पहले मैंनी तो कभी नहीं देखी है कि रोबोर्ट भी इतनी जाद सैंसिबल इंटेलिजेंट और लवेबल केयरिंग हो सकते हैं guys ये मूवी 2008 में आई थी जो कि एक computer animated science fiction मूवी है तो चलिए बिना प्रतिक्षा कराए मैं आपको ले चलती हूँ 29th century में जहां पे हमें दिखाया गया है कि अर्थ पे सब कुछ destroy हो रखा है और वहां पे एक रोबोट है जिसका नाम है वॉली और इसकी पास instruction है कि ये यहां के garbage को cubes में बना के रखता जाए वॉली एक ऐसा रोबोट है जिसके पास सुभह शाम सिर्फ और सिर्फ garbage को एकटा करने के लावा दूसरा कोई काम नहीं है हम वहां देखते हैं कि वॉली के साथ में एक चोटा सा कॉक्रोच भी है वॉली इतनी सालों तक अर्थ पे रहके काफी सारी चीज़ें सीख चुका था और इसी के साथ इस destroy अर्थ पे वॉली ने अपना एक घर भी बना लिया था जिसके अंदर वो हर छोटी छोटी सी चीज़ें जो उसे पसंद आया करती थी अपनी पास रखा करता था वॉली के पास एक ऐसा cassette था जिसके अंदर इंसान dance कर रहे थे और वॉली वो ही चीज़ अपने सिस्टम के अंदर record भी कर लेता है वॉली solar power सी charge हुआ करता था अगर वो discharge हो जाया करता था सुबह उठके उसका morning routine रहता था कि sun के पास में जाये और खुद को charge कर ले वॉली को एक दिन बहुत unique चीज़ मिलती है ये एक plant था जिसे वॉली अपने पास में ही रख लेता है और इसके बाद में वॉली को एक light दिखती है जिसका वॉली पीछा करते करते काफी दूर आ गया था और वो देखता है कि एक बहुत बड़ा सा spaceship उसके उपर आ रहा है वॉली खुद की जान बचाने के लिए खुद को जमीन के अंदर चुपा लेता है कुछ दे बाद वॉली को पता चलता है कि उस spaceship में से एक robot और बाहर आया है वॉली चोरी छुपे उसे काफी समय से देखी रहा था हम देखते हैं कि ये robot भी इस earth को scan कर रहा था पूरी तरीके से गलती से वॉली से जब कोई आवास हो जाती है तो ये नया robot वॉली के उपर शूट कर देता है ये नया robot वॉली को भी एक पर scan करता है और जब वॉली के अंदर उसे कुछ नहीं मिलता है तो वो उसे छोड़ के आगे बढ़ जाता है वॉली कई समय तक इस रोबोट का पीछा करता रहता है और एक दिन ऐसा आता है कि जब वॉली इस रोबोट से बात करता है तो ये रोबोट अपना नाम इव बताती है और वॉली इसे इवा कहता है वॉली अब अपने इस नए दोस्त को अपने साथ घर ले आता है जहां पे वो अपने से चोड़ी हर चीज इवा को दिखाता है लेकिन इवा इन चीजों से फैमिलियर नहीं थी इसलिए वो कुछ न कुछ गड़बड़े कर रही थी इवा को भी प्रोजेक्टर पे चलता हुआ डांस काफी अच्छा लग रहा था और इसके बाद में वाली ने जो प्ल लोग जिन्दा बचे थे अर्थ के अंदर ये सभी लोग इस इस पेशिप में बैटके युनिवर्स में चले गए थे और यही इस पेशिप वापिस से कुछ रोबोट अर्थ के उपर भेज रही थी ताकि ये लोग वापिस से अर्थ पे इंसानों की एक्जिस्टेंस देख सके कि यहाँ पर कोई चीज जिन्दा रहे भी सकती है या नहीं और इसी रीजन से इवा को भी भेजा गया था और इवा के पास में जब यह प्लांट आता है तो इवा का मिशिन पूरा हो चुका था और इसी के साथ इवा की डिम पावर के कारण इवा खुद को शट डाउन कर लेती है लेकिन इसके साथ में यहाँ पर उसका सिक्यारिटी कैमरा भी चालू था यह चीज यहाँ पर काफ़े इमोशनल था वाली को जब अपना नया दोस्त मिला ही था कि उसकी कुछ टाइम बाद में उसका नया दोस्त उससे दूर हो गया था वाली काफी कोशिश करता है कि वो इवा को ठीक कर सके वो सोचता है कि क्या पता यह रोबोट भी सोलर पावर से चालू हो इसी कारण वो इवा को काफी टाइम तक धूप में भी रखता है वो इवा को अपने साथ एक इलेक्रिसिटी लाइट से बांद के अपने पीछे-पीछे चलाता है वाली हर और वैली घ्लास के अंदर से एवा को देखता है और उसे उठाने की कोशिश करता अंदर आने के बाद वाली को पथा कि इवा को स्कैन किया जा रहा है और इसी के साथ में इवा को अपने साथ कुछ दूसरे रोबोट कहीं दूसरी जगह ले गए हैं इस स्पेस्शिप में आने के बाद हमें पता चलता है कि इंसान अब बिल्कुल चेंज हो चुके हैं वो इतनी जादा लेजी और हेल्थी हो चौन की हेल्प की थी खड़े होने में अब हमें यहां पे इस स्पेस्शिप का कैप्टन दिखाया जाता है जो कि खुद भी अभी तक सो ही रहा था और इसका सारा काम एक आटो नाम का रोबोट कर रहा था स्पेस्शिप को सारा चेक करने के बाद में कैप्टन यहां पे आ कैप्टेन को ऐसी कोई चीज नहीं मिली थी इसलिए इस कैप्टेन को भी अपना मैनुवल चेक करना पड़ा और मैनुवल चेक करने से इसे पता चलता है कि जैसे यह अर्थ पे अगर कोई प्लांट या कोई इंसान मिलता है तो हम लोग घर वापस जा सकते हैं अब टाइम था कि शायद इवा के अंदर कुछ डिसॉर्डर आये हैं इस कारण इसे ठीक कराने के लिए भेज दो और ये एक जूटी अफ़ा थी कि कोई प्लांट मिला है यहां पे इवा को एक तरीके से रोबोट्स के हॉस्पिटल में ले आया गया था जहां पे सारे ऐसे रोबोट्स थे जिनकी अंदर कोई न कोई खराबी थी वाली वहां बाहर ही रुका हुआ था और वो देखता है कि इसके आसपास के सारे रोबोट्स ही खराब हैं इवा को एक दूसरी कैबिन में ले जाया गया था जिसकी आगे एक काच की शील्ड थी वाली को लगता है कि ये लोग इवा क के साथ में कुछ बुरा कर रहे हैं इसी कारण वो इवा के पास में भागता हुआ पहुंच जाता है और जब वो खुद की सेक्योरिटी को ब्रेक करता है तो वहां पे बाकी रोबोट्स की भी सेक्योरिटी ब्रेक हो जाती है और सारे खराब रोबोट्स वहां से भागने ल नहीं है लेकिन तभी वहाँ पर वॉली को कुछ आवाज आती है वे देखते हैं कि कि किसी दूसरे रोबोट को चुरा लिया था और वह उस प्लांट को वापिस से अर्थ से बीचना चाहता है ौली उस स्केप 주고 काप्सूल और नहीं कर पाता है और यहाँ ईवा सोचती है कि कैसे वॉली को यहाँ से बाहर निकाला जाए इसलिए वो भी emergency exit से बाहर निकल जाती है वॉली का spaceship blast हो जाता है यह चीज़ देख कि ईवा को बहुत जादा बुरा लगता है लेकिन तब ईवा देखती है वॉली को दूर से आते हुए अभी भी वॉली जिन्दा था और वॉली के साथ में वो प्लांट भी बचा हुआ था यह चीज़ देख कि ईवा और वॉली दौनों ही बहुत खुश थे और वो पूरे galaxy के अंदर गूमने लगते हैं अब इन दौनों को अपने कैप्टेन के पास जाना था यह प्लांट वापस देने के लिए यहाँ पे हम देखते हैं कि दो इंसान अपने illusion से बाहर निकले हुए है और वो आपस में बात भी कर रहे थे यहाँ कैप्टेन को जब अर्थ के बारे में पता चलता है तो उसमें और ज़ादा curiosity आ जाती है कि अर्थ इतनी सुन्दर जगा है और वो हमारा घर है अब यहाँ पे इवा वापस से एक planning करती है ताकि वो कैप्टेन के पास में पहुँच सके और जैसे ही कैप्टेन इवा को देखता है plant हाथ में लिए तो कैप्टेन काफी खुश था कि हम लोग फिर से घर जा सकती है और इसी टाइम पे यहाँ पे इवा की memories देखना भी start हो जाती है इवा देखती है कि जब वो turn off हो चुकी थी तो वाली ने कैसे उसका ध्यान रखा था वो हर टाइम उसके साथ ही था इस कारण इवा और ज़ादा अटैच हो जाती है वाली से लेकिन तभी वहाँ पे आटो पहुँच जाता है जो कि कैप्टेन से वो plant वापिस मांगता है कैप्टेन यहाँ पे गुसा हो जाता है और कहता है कि मैं तुम्हें यह plant कभी नहीं दूँगा और तुम आकिर ऐसा क्यों चाते हो कि हम घर ना जाएं तो आटो कैप्टेन को एक वीडियो दिखाता है जहाँ पे प्रेसिडेन बोल रहे थे कि हम सभी लोगों को वापिस से स्पेशिप में बैटके बाहर जाना पड़ेगा हम लोगों के लिए अर्थ बिल्कुल सेफ नहीं है और यह मेरा लास्ट कमांड है कि अब सारे डिसिजन रोबोट सी लें और हम लोग अर्थ पे कभी नहीं जाएंगे इसी कारण आटो अभी तक यही मैनुवल फॉलो कर रहा था कैप्टिन कहता है कि यह मैनुवल 700 साल पुराना है और अब जब यह प्लांट मिल चुका है तो हम अर्थ पे फिर से जाएंगे लेकिन वो आटो वहाँ पे उस प्लांट को लेके वापिस से गार्बिच बॉक्स में फैंक देता है लेकिन तभी वहाँ से वाली निकल के आता है और वाली ने फिर से एक बार वो प्लांट बचा लिया था लेकिन दूसरे रोबोट ने वाली को काफी जादा नुपसान पहुचा दिया था इलेक्रिसिटी शॉर्ट सर्किट देके इसकारण वाली सीथा गार्बिच गोडाउन के अंदर पहुच जाता है जहां भी सारा ट्रेश रखा हुआ था इवा भी उसके पीछे पीछे वहीं आ जाती है वो देखते हैं कि सारे गार्बिच को यूनिवर्स के अंदर फैका जा रहा है और इसके अंदर अब ये दौनों भी जाने वाले थे इवा देखती है कि वाली का डिस्क बिलकुल खराब हो चुका है इसकारण वाली किसी भी चीज़ का जवाब नहीं दे रहा है और अब वाली वापिस से हाथ में वो प्लांट लेकि इवा को कहता है कि अर्थ अर्थ देट मींज हम सभी लोगों को अर्थ पे जाना है और वाली भी अर्थ पे जाकर ये ठीक होगा अब इवा का फाइनल मिशन यही था कि वो प्लांट को कैप्टेन तक दे पाए और वाली को वापिस से अपनी साथ अर्थ ले जा पाए इवा वॉली को अपने साथ उठाती है और वापस से कैप्टेन तक पहुचने की कोशिश करती है रास्ते में बाकी रोबोट्स जो की खराब हो रखे थे फिर भी वो इवा और वॉली की पूरी हेल्प करते है यहाँ पे ओटो ने कैप्टेन को बंद कर दिया था लेकिन इनसान तो इनसान ही है वो रोबोट्स को भी मैनुपलेट कर सकते हैं इसी कारण कैप्टेन ने रोबोट को पागल बनाया और एक इमिजनरी स्क्रीन से दिखाया कि कैप्टेन के पास में प्लांट वापस आ चुका है हम यहाँ देखते हैं कि हॉलो डिटेक्टेर वापस से वो आटो बंद कर रहा था लेकिन वॉली ने ऐसा होने ही नहीं दिया वॉली ने उस पूरे hollow detector को अपने उपर रोक के रखा था और अब captain भी वापिस से उठ चुका था और वो auto robot से लडने के कोशिश करता है और एक समय ऐसा आता है जब वो उसको पूरी तरीके से बंद कर देता है यहाँ पे अब सारे इंसान भी एक तूसरे की help कर रहे थे जब उने पता चला कि हम लोगों को यह plant hollow detector में डालना है तो सभी लोग plant को एक दूसरे पर पास करने लगे और फाइनली एवा के पास में जब वो plant आया तो वो hollow detector में plant को डालती है लेकिन तब तक वाली बिलकुल destroy हो चुका था और अब यहाँ पे यह spaceship hyper jump लेती है और सीधा अर् और इसी के साथ में वो वाली के डिस्क भी चेंज करती है जब वाली वापस solar power से charge होता है तो वो चालू हो जाता है लेकिन इस पर वाली बिलकुल change हो चुका था क्योंकि उसकी disk change होने के कारण वो reboot हो चुका था और उसे अब कुछ भी पुराना याद नहीं था उसके पास एक ही mission था कि garbage को cubes में बदलना है इवा उसे हर चीज याद दिलाने की कोशिश करती है और यहाँ पे हम देखते हैं कि शायद वाली कभी भी इवा को याद नहीं कर पाएगा लेकिन जब इवा यहाँ पे वाली को हग करती है तो वाली की वापिस से memory refresh हो जाती है और वाली य एक नई जिन्दगी शुरू कर सके और इसी के साथ guys यह movie यहीं पर खत्म होती है तो guys आप सभी लोगों को कैसी लगी है यह movie मुझे जरूर बताएगा और साथ ही यह भी imagine करिएगा कि अगर हम सब लोग मर जाए और 700 साल बाद में इस अर्थ पर कुछ भी ना बचे तो क्या कभी ऐसा हो सकता है कि हम लोग भी universe के अंदर किसी spaceship के अंदर travel कर रहे हों तो चलिए guys मिलते हैं फिर आप सभी लोगों से किसी अगली movie में तब तक के लिए टाटा कर दो कर दो किसी अंदर दो कर दो